हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे कि ArtCam सॉफ्टवेयर में कैसे हम नॉर्मल 2D cutting का TOOLPATH बनाते हैं। तो सबसे पहले कोरल सॉफ्टवेयर में हम यूनिट को मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे और जो साइज में हमें कटिंग करना है उसी साइज का जो मटेरियल है उसी का विड्थ और हाइट इधर लिखेंगे। सपोज विड्थ है ढाई सौ एम एम और हाइट है 600 एम एम, तो इस तरह से हम इसको लिख देंगे। इसके बाद क्या करना है, ये जो कॉन्टूर ऑप्शन है, कॉन्टूर ऑप्शन में जाके चारों साइड से एक इंच बॉर्डर देना है। ये ऑप्शन कैसे इनेबल होगा, कंट्रोल एफ नाइन या तो इधर से कॉन्टूर, देखा। तो इधर हम क्या करेंगे, इनसाइड सिलेक्ट रख के 25.4 mm वन स्टेप ऑफसेट दे देंगे। फिर इसको ब्रेक अपार्ट करना है, कंट्रोल के प्रेस करके इसको ब्रेक अपार्ट कर देंगे। इसके बाद क्या करना है, सपोज एक सर्कल लेना है तो ऐसा एक सर्कल लेंगे, शिफ्ट प्रेस करके ये अंदर वाला लाइन सिलेक्ट करके सी ई सेंटर अलाइनमेंट हो गया। फिर एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे इस तरह से, तो ये वाला सिलेक्शन रख के शिफ्ट प्रेस करके ये वाला सिलेक्ट, फिर सी प्रेस कर देंगे तो मिडिल अलाइनमेंट हो गया। इसी को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्रेस करके नीचे ऐसे रख के राइट क्लिक कर देंगे। अभी क्या करना है, ये पूरा सिलेक्शन करके कॉम्बाइन, शॉर्टकट की है कंट्रोल एल, तो इसको कॉम्बाइन कर देंगे। फिर फाइल एक्सपोर्ट, डेस्कटॉप में डीएक्सएफ फॉर्मेट में हम इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। ओके, फिर क्या करना है, हम ArtCam सॉफ्टवेयर में जाएंगे और इधर पेज लेंगे मिलीमीटर में, विड्थ रहेगा ढाई सौ एम एम और हाइट रहेगा छः सौ एम एम जो हमने दिया था, ठीक है। इधर अलाइनमेंट हम ये कॉर्नर से रखेंगे तो इधर अलाइनमेंट ये कॉर्नर वाला सिलेक्ट रहेगा, फिर ओके। फिर विंडोज में जाके टाइल वर्टिकली हम इधर 2D और 3D दोनों व्यू को देखेंगे। फिर क्या करेंगे, वेक्टर ऑप्शन में जाके इंपोर्ट, और जिनके पास 9 है ArtCam वो क्या करेंगे, फाइल में जाके इंपोर्ट उधर से वेक्टर डेटा सिलेक्ट करके ये काम कर पाएंगे। इधर ढाई सौ बाई छः सौ ऐसे ले लेंगे, फिर ओके। विंडोज में जाके टाइल वर्टिकली, इधर वेक्टर इंपोर्ट करने के लिए देखिए फाइल इंपोर्ट वेक्टर डेटा, इधर जाके ये टू डी का डीएक्सएफ इंपोर्ट कर लेंगे और सेंटर पेज ओके। ठीक है, दिखाता हूँ आर्ट में वेक्टर इंपोर्ट और इधर जाके इधर डीएक्सएफ सिलेक्ट कर देंगे, फिर टू डी कट देखिए। <clears throat> फिर क्या करना है, बाहर का जो लाइन है इसको डिलीट कर देंगे। फिर ये तीनों को सिलेक्ट करके टूल पाथ ऑप्शन में जाएंगे, टू डी प्रोफाइल ये आउटसाइड सिलेक्ट रहेगा। सपोज आप आठ एम एम मटेरियल में काटेंगे तो इधर फिनिश डेप्थ लिख देंगे आठ एम एम। इसको आप तीन एम एम एंड मिल से काटना चाहते हैं और मशीन सेपजेट रखेंगे थर्टी फाइव एम एम, तो इधर तीन एम एम एंड मिल सिलेक्ट करेंगे। इसको दो बार में काटना चाहते हैं तो इधर चार एम एम चार एम एम देंगे। बाकी ये देखिए ये फोर्टी परसेंट रहेगा, ये पंद्रह हज़ार, इसको थोड़ा कम कर दीजिए एट्टी, प्लांग रेट ये थर्टी, ओके। फिर सेटअप ऑप्शन में जाके इधर आठ एम एम का मटेरियल है तो आठ एम एम लिख के ओके कर देंगे। फिर आप नाउ ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए, देखिए ये टूल पाथ हमारा बन गया। फिर इसको खाली सेव कर देना है ये वाला ऑप्शन में जाके क्लिक करके। तो इस तरह से नॉर्मल जो टू डी फाइल है उसको आप क्रिएट करके प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हैं। Thank you friends, best of luck.